तो चलिए अब हम एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन में ये गिवन है कि एक पॉइंट है जो कि वाई जेड प्लेन में है। तब क्या हम उसके एक्स कोऑर्डिनेट के बारे में कुछ बता सकते हैं? तो चलिए हम इसका सॉल्यूशन देखते हैं। हम ये पढ़ चुके हैं कि कोई भी पॉइंट जो कि वाई जेड प्लेन में होता है, उसके कोऑर्डिनेट्स 0, y, z की फॉर्म में होते हैं। तो हम यहाँ से क्लियरली देख सकते हैं कि उस पॉइंट के लिए एक्स कोऑर्डिनेट 0 होगा। दैट मीन्स हम ये कह सकते हैं कि कोई भी पॉइंट जो कि वाई जेड प्लेन में है, उसका एक्स कोऑर्डिनेट हमेशा 0 होगा।